हेलो फ्रेंड्स, एक और Business Idea के साथ मैं हूं श्वेता सिंह। आज इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूं पांच ऐसे बिजनेस के बारे में जो महिलाएं दो हज़ार रुपये से दस हज़ार रुपये तक में शुरू कर सकती हैं। ई कॉमर्स सेक्टर, स्मार्टफोन ने घर बैठे बिजनेस शुरू करने के कई मौके पैदा कर दिए हैं। अब घर बैठे महिलाएं शौकिया किए जाने वाले काम को कारोबार में भी बदल सकती हैं। तो आज हम आपको बता रहे हैं कि घर बैठे आप कैसे बुटीक, बुनाई, आर्ट, पापड़ का बिजनेस कर सकते हैं। ज़्यादातर महिलाओं के पास कपड़े की सिलाई का हुनर होता है। अगर आपको नए डिज़ाइन करने, लेटेस्ट ट्रेंड को पहचानने की समझ है तो आप भी बुटीक खोल सकते हैं। आप इस कारोबार को घर में ही शुरू कर सकते हैं। आपको बुटीक के लिए ड्रेस मटेरियल, लेस, धागे, डिज़ाइनर बटन जैसा सामान थोक मार्केट से मिल जाएगा। इस कारोबार को शुरू करने के लिए आपको न्यूनतम दस हज़ार रुपये लगेंगे। इसमें करीब पचास से साठ फीसदी का प्रॉफिट मार्जिन मिल जाता है। आप इन कपड़ों को ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट पर भी बेच सकती हैं। यहाँ डिज़ाइनर वेयर की सबसे ज़्यादा मांग होती है। art and craft, महिलाएं इस कारोबार को आराम से शुरू कर सकती हैं। यदि आपको घर बैठे designer candle, decorative piece, painting, decorative दिए बनाने का शौक है तो इसे कारोबार में तब्दील करने का अच्छा समय है। स्थानीय थोक बाजार से आपको बहुत कम कीमत में आर्ट और क्राफ्ट का सामान मिल जाएगा। होटल और इवोक, विल्स लाइफस्टाइल, फैब इंडिया जैसे बड़े आउटलेट पर इनकी डिमांड सबसे ज़्यादा रहती है। आप यहाँ अपने प्रोडक्ट बेच सकते हैं। प्रोडक्ट की डिमांड उसकी क्रिएटिविटी और इस बात पर निर्भर करती है कि वह दूसरे प्रोडक्ट से कितना अलग है। यहाँ आपको इन्वेस्टमेंट पर 50 से 60 फीसदी तक का रिटर्न मिल सकता है, बशर्ते अपने प्रोडक्ट को सही जगह बेचें। होममेड लिफाफे, शादियों के समय में लिफाफों की डिमांड सबसे ज़्यादा होती है। खासकर डिज़ाइनर होममेड लिफाफों को लोग सबसे ज़्यादा पसंद करते हैं। आप स्थानीय थोक बाजार से हैंडमेड पेपर, गोल्डन लेस खरीद सकते हैं। आप अपने प्रोडक्ट थोक, रिटेल और ऑनलाइन मार्केट में बेच सकते हैं। हैंडमेड लिफाफे बनाने में आपको अपनी क्रिएटिविटी दिखानी पड़ेगी। ये आप इंटरनेट पर देख सकते हैं। यहाँ आपको इन्वेस्टमेंट पर पचास फीसदी तक का रिटर्न मिल सकता है। कढ़ाई और बुनाई, ज़्यादातर महिलाओं को घर में ही स्वेटर बनाने का शौक है तो इसे कारोबार में तब्दील कर सकते हैं। आजकल online shopping website handmade sweater का अलग सेक्शन बनाकर बेच रही है। इस काम के लिए आप अपने आसपास की महिलाओं को जोड़ सकते हैं। बुनाई के लिए ऊन और सिलाइयाँ आपको थोक बाजार से मिल जाएगी। इस कारोबार में मेहनत ज़्यादा है, हालांकि आप लुधियाना से स्टॉक मंगाकर भी बेच सकते हैं। इसमें आप तीन हज़ार रुपये न्यूनतम इन्वेस्ट कर पचास फीसदी मार्जिन कमा सकते हैं।
पापड़ बनाना। ज़्यादातर महिलाओं को घर पर पापड़ बनाने का शौक़ होता है। ये बिज़नेस आप अपनी छत पर ही शुरू कर सकते हैं। लोकल मार्केट से पैकिंग मटेरियल और पैकिंग मशीन खरीद लें। पैकिंग मशीन थोक बाज़ार में पच्चीस सौ रुपये में मिल जाएगी। पापड़ को लोकल थोक मार्केट में बेच सकते हैं। इसके अलावा बिग बाज़ार, फेयर प्राइस, रिलायंस जैसी रिटेल चेन को भी सप्लाई कर सकते हैं। यह कारोबार न्यूनतम दस हज़ार रुपये में शुरू कर सकते हैं। इससे आपको पच्चीस से तीस हज़ार रुपये तक की कमाई हो सकती है। यह कमाई आपके प्रोडक्ट की डिमांड, पैकिंग और एरिया पर भी निर्भर करती है। तो दोस्तों, ये थे पांच ऐसे बिज़नेस जो महिलाएं घर बैठे शुरू कर सकती हैं और अच्छी खासी कमाई कर सकती हैं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि मेरे नए वीडियो के अपलोड्स की जानकारी आपको मिलती रहे। जिन्होंने मेरा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर लिया है उनका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नए बिजनेस आइडिया के साथ। Thanks for watching my video. Bye.